जय श्री कृष्णा। आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। हिंदू पंचांग के अनुसार साल के ग्यारहवें महीने का नाम माघ है। धर्मशास्त्रों के में इस महीने को बहुत पवित्र माना गया है। इस बार माघ मास का प्रारंभ 11 जनवरी शनिवार से हो रहा है, जो 9 फरवरी रविवार तक रहेगा। इस मास में भगवान श्री कृष्ण की पूजा करने से तथा नदी स्नान करने से मनुष्य स्वर्गलोक में स्थान पाता है। माघ मास की ऐसी महिमा है कि इसमें गंगा का नाम लेकर स्नान करने से गंगा स्नान का फल मिलता है। धर्म ग्रंथों के अनुसार इस महीने में यदि विधि पूर्वक भगवान श्री कृष्ण की पूजा की जाए तो सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती है। माघ मास में विधि पूर्वक भगवान श्री कृष्ण की पूजा से पहले सुबह तिल, जल, फूल, कुश लेकर इस प्रकार संकल्प लेना चाहिए। इसके बाद श्री कृष्ण की प्रार्थना और पूजा करें। श्री कृष्ण को घर में शुद्धता पूर्वक बने पकवानों का भोग लगाएं। उसमें तुलसी के पत्ते अवश्य डालें। इस प्रकार पूरे माघ मास में भगवान श्री कृष्ण की पूजा करने से दुख दूर होते हैं और घर में सुख Samriddhi रहती है। माघ मास की ऐसी महिमा है कि इसमें जहाँ कहीं भी जल हो वह गंगा जल के समान होता है। फिर भी प्रयाग, काशी, नैमिषारण्य, कुरुक्षेत्र, हरिद्वार तथा अन्य पवित्र तीर्थों और नदियों में स्नान का बहुत महत्व है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार माघ मास में स्नान मात्र से ही स्वर्ग की प्राप्ति होती है। माघ मास का धार्मिक महत्व बहुत है। माघ मास में शीतल जल के भीतर डुबकी लगाने से मनुष्य पाप से मुक्त होकर स्वर्ग लोक में जाते हैं। पद्म पुराण के उत्तरखंड में माघ मास के महत्व को बताते हुए कहा गया है कि व्रत, दान और तपस्या से भी भगवान श्री हरि विष्णु को उतनी प्रसन्नता नहीं होती जितने की माघ महीने में स्नान मात्र से होती है। इसलिए स्वर्ग लाभ, सभी पापों से मुक्ति और भगवान वासुदेव की प्रीति प्राप्त करने के लिए मनुष्य को माघ स्नान करना चाहिए। माघ मास में पूर्णिमा के दिन जो व्यक्ति ब्रह्म वैवर्त पुराण का किसी ब्राह्मण को दान करता है, उसे ब्रह्मलोक की प्राप्ति होती है। माघ मास की अमावस्या को प्रयागराज में तीन करोड़ दस हजार अन्य तीर्थों का समागम होता है। जो नियम पूर्वक व्रत का पालन करता है और माघ मास में प्रयाग में स्नान करता है, वह सभी पापों से मुक्त हो जाता है और स्वर्ग में जाता है। नदियों में स्नान के साथ ही मन की निर्मलता एवं श्रद्धा भी आवश्यक है। माघ में दान की वस्तुएं।
माघ मास में कम्बल, लाल कपड़ा, ऊन, रजाई, वस्त्र, स्वर्ण, जूता, चप्पल एवं सभी प्रकार की चादरों का दान करना चाहिए। दान देते समय माधवा प्रियताम जरूर करना चाहिए। इसका अर्थ है कि माधव अर्थात भगवान कृष्ण अनुग्रह करें। माघ मास में क्या करें? माघ मास में स्नान करने से पूर्व तथा स्नान के बाद आग नहीं सेकना चाहिए। माघ मास में व्रत करने वाले लोगों को भूमि पर सोना, प्रतिदिन हवन, हविष्य भोजन, ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। ऐसा करने से मनुष्य को महान अदृष्ट फल की प्राप्ति होती है। परंतु यह सब आप अपने स्वास्थ्य और सेहत के अनुरूप ही करें। माघ मास में मूली का सेवन नहीं करना चाहिए। मूली का सेवन मदिरा सेवन की तरह मदवर्धक माना जाता है। अतः मूली को स्वयं ना तो खाना ही चाहिए, ना तो देव या पितृ कार्य में उपयोग में ही लाना चाहिए। माघ मास में तिल अवश्य खाना चाहिए। तिल सृष्टि का प्रथम अन्य है। निर्णय सिंधु के अनुसार जो व्यक्ति पूरे माघ मास स्नान व्रत का पालन न कर पाए तो उसे कम से कम तीन दिन या एक दिन माघ स्नान व्रत का पालन अवश्य ही करना चाहिए। इस माह की पूर्णिमा से माघ मेले का आयोजन प्रयागराज में किया जाता है, जो कि महाशिवरात्रि तक चलता है। माघ स्नान को कल्पवास भी कहा जाता है। माघ के महीने में स्नान, दान और ध्यान का विशेष महत्व है। तो इस वीडियो में आज हमने जाना माघ मास की महिमा, इसमें क्या दान करें, क्या दान ना करें और किस प्रकार भगवान कृष्ण की पूजा अर्चना करके हमारे माघ मास के फल का प्राप्त करें। उम्मीद करती हूँ मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो प्लीज़ इसे लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें और मेरे चैनल पे यदि आप नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।